नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे भाव विस्तार या फिर भाव पल्लवन। आपको बोर्ड पेपर में या लोकल पेपर में एक पंक्ति दे दी जाएगी, उस पंक्ति का आपको क्या करना है दोस्तों, भाव विस्तार। तो आज के आज की हमारे पास पंक्ति है, का वर्षा जब कृषि सुखाने, समय चूकी पुनि का पछताने। ये पंक्ति आपको दे दी जाएगी, का वर्षा जब कृषि सुखाने, समय चूकी पुनि का पछताने। इस पंक्ति का आपको क्या करना है दोस्तों, भाव विस्तार या फिर भाव पल्लवन करना है। तो हम इसका भाव पल्लवन करते हैं। समय किसी की प्रतीक्षा नहीं करता है, यह निरंतर चलता रहता है। जो व्यक्ति समय के महत्व को नहीं समझ को समझता है, वही जीवन में सफल हो पाता है। हर काम को करने का एक समय है। समय बीत जाने पर कार्य करने से भी कोई लाभ नहीं होता। जैसे फसल की सही समय पर सिंचाई न हो तो वह सूख जाती है। फसल के सूख जाने पर यदि उसकी सिंचाई भी की जाए तो कोई लाभ नहीं हो सकता। इसी प्रकार जो छात्र अपने सभी कार्य समय से करते हैं, वही आगे चलकर उन्नति करते हैं। जो व्यक्ति आलस में आकर अपने कार्य को टालता रहता है, टालता रहता है, उसका भविष्य अंधकार में हो जाता है। इसी अमू, समय अमूल्य है, समय अमूल्य है और बीता हुआ समय कभी लौटकर नहीं आता। समय के महत्व का वर्णन करते हुए तुलसीदास जी ने सही कहा है, सही लिखा है कि का वर्षा जब कृषि सुखाने, यानी कि वर्षा भी कब हुई, जब पूरी की पूरी कृषि सूख गई। समय चूकी पुनि पछताने, तो समय निकलने पर पछताना बेकार है। ठीक है, तो इसीलिए तुलसीदास जी ने ऐसा कहा है। तो आप ध्यान रखना है, बोर्ड परीक्षाओं में आता है भाव पल्लवन करने के लिए इस पंक्ति का। धन्यवाद।